शुद्ध होने का वक्त आ गया है दरोगा साहेब।
हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके और हमारे चैनल Collection Tag में। आज हम बात करेंगे इंडिया की चार बड़ी फिल्मों के बारे में और आपको बताएंगे इन चारों फिल्मों का आज का कलेक्शन और अभी तक का total official box office collection कितना रहा, कौन सी फिल्म ने मारी आज ऑफिशियल box office पर बाजी और कौन बना box office इंडिया का सबसे बड़ा सुपरस्टार। तो दोस्तों यह सब जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Collection Tag को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब का बेल आइकॉन प्रेस कर दे, जिससे आपको लेटेस्ट इंडियन मूवीज के डेली box office की अपडेट मिलती रहेगी सबसे पहले। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं वरुण धवन, कियारा आडवाणी और अनिल कपूर की फिल्म Jug Jugg Jeeyo के बारे में। आपको बता दें यह फिल्म 2022 की बॉलीवुड की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक थी। वहीं फिल्म का बजट था लगभग पिचासी करोड़ रुपए, लेकिन फिल्म की स्टोरी से लेकर सभी स्टार कास्ट की परफॉर्मेंस पब्लिक और क्रिटिक्स का दिल जीतने में कामयाब रही, जिस वजह से पब्लिक और क्रिटिक्स ने इस फिल्म को फोर स्टार रिव्यू दिया। और इतना अच्छा रिव्यू मिलने की वजह से सभी का मानना था फिल्म box office पर काफी अच्छी ओपनिंग करेगी और आखिरकार ऐसा ही हुआ, क्योंकि फिल्म ने अपने पहले दिन box office पर रिलीज होते ही नौ करोड़ अट्ठाईस लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की। इसी के साथ इस फिल्म के दूसरे और तीसरे दिन के कलेक्शन में काफी अच्छी ग्रोथ देखने को मिली। वो फिल्म ने अपने दूसरे दिन box office पर बारह करोड़ पचपन लाख रुपए का ठीक ठाक आंकड़ा पार किया। वहीं फिल्म का तीसरे दिन का संडे का कलेक्शन काफी ज्यादा बढ़ा। वो फिल्म ने अपने तीसरे दिन संडे को box office पर लगभग पच्चीस से सत्ताईस परसेंट की ऑक्यूपेंसी ज्यादा पाते हुए पंद्रह करोड़ दस लाख रुपए कमाए। लेकिन अगर फिल्म के पहले हफ्ते और अभी तक के टोटल कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म का पहले हफ्ते का कलेक्शन भी ठीक ठाक रहा। वो फिल्म ने अपने पहले हफ्ते box office पर तिरपन करोड़ छाछठ लाख रुपए का ठीक ठाक कलेक्शन किया। लेकिन इस फिल्म को अभी तक box office पर रिलीज हुए आज इकतीस दिन हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक Jug Jugg Jeeyo फिल्म का इकतीस दिनों का total official box office collection चौरासी करोड़ अट्ठासी लाख रुपए के आसपास रहा, जिस वजह से यह फिल्म फिलहाल अपने बजट को रिकवर कर लेगी। लेकिन यह फिल्म अभी भी box office पर एवरेज साबित रहेगी, क्योंकि इस फिल्म को box office पर हिट होने के लिए कम से कम 120 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई करनी थी। वहीं अगर इस एपिसोड की दूसरी फिल्म Khuda Haafiz 2 की बात करें तो Khuda Haafiz 2 फिल्म को लेकर विद्युत जामवाल के फैंस काफी ज्यादा एक्साइटेड थे, क्योंकि खुदा हाफिज फिल्म की जबरदस्त सक्सेस के बाद इस फिल्म का विद्युत जामवाल के फैंस काफी बेसब्री से इंतजार कर रहे थे और सभी का मानना था फिल्म ओटीटी प्लेटफॉर्म के बाद इस फिल्म का पार्ट टू box office पर काफी बड़ा धमाका करेगा। लेकिन आपको बता दें फिल्म के box office collection में कुछ खास पकड़ देखने को नहीं मिली, क्योंकि फिल्म का बजट सिर्फ सत्ताईस करोड़ रुपए था। लेकिन कम बजट होने के बावजूद फिल्म की स्टोरी लाइन कुछ क्रिटिक्स को पसंद नहीं आई। लेकिन विद्युत जामवाल के फैंस को यह फिल्म काफी ज्यादा पसंद आई, जिस वजह से विद्युत जामवाल के फैंस ने इस फिल्म को 3.5 स्टार रिव्यू दिया। और इतना अच्छा रिव्यू मिलने के बावजूद फिल्म ने अपने पहले दिन box office पर रिलीज होकर सिर्फ एक करोड़ तीस लाख रुपए की ओपनिंग की। इसी के साथ इस फिल्म के दूसरे और तीसरे दिन के कलेक्शन में मामूली सी ग्रोथ देखने को मिली। वो फिल्म ने अपने दूसरे दिन box office पर एक करोड़ बहत्तर लाख रुपए का आंकड़ा पार किया। लेकिन फिल्म के तीसरे दिन संडे होने की वजह से फिल्म के कलेक्शन में लगभग तीस से चालीस परसेंट की ग्रोथ देखी गई। वो फिल्म ने अपने तीसरे दिन संडे को box office पर काफी अच्छी ग्रोथ पाते हुए तीन करोड़ तेरह लाख रुपए कमाए। वहीं अगर फिल्म के पहले हफ्ते और अभी तक के टोटल कलेक्शन की बात करें तो Khuda Haafiz 2 फिल्म का पहले हफ्ते का कलेक्शन भी उम्मीद के मुताबिक काफी कम रहा। वो फिल्म ने अपने पहले हफ्ते box office पर दस करोड़ साठ लाख रुपए का आंकड़ा पार किया, लेकिन इस फिल्म को अभी तक box office पर रिलीज हुए आज अट्ठारह दिन हो चुके हैं। और रिपोर्ट के मुताबिक Khuda Haafiz 2 फिल्म अपने अट्ठारहवें दिन यानी आज box office पर सत्रह लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे फिल्म का अट्ठारह दिनों का total Indian box office collection सोलह करोड़ तीन लाख रुपए के आसपास रहेगा। और अगर इस फिल्म से इस एपिसोड की तीसरी फिल्म हिट का कंपेयर करें तो इस फिल्म में आपको काफी ज्यादा talented star Rajkummar Rao lead role में दिखाई दिए थे। वहीं इस फिल्म का बजट था लगभग पैंतीस करोड़ रुपए, जिसमें फिल्म का प्रमोशन और प्रिंट भी शामिल था, जिस वजह से माना जा रहा था फिल्म अपने बजट को आसानी से रिकवर कर लेगी। लेकिन आपको बता दें फिल्म को मिले मिक्स रिव्यू की बदौलत फिल्म के कलेक्शन में काफी कमी देखने को मिली। वो फिल्म ने अपने पहले दिन box office पर रिलीज होकर सिर्फ एक करोड़ पैंतीस लाख रुपए की ओपनिंग की। इसी के साथ इस फिल्म के दूसरे और तीसरे दिन के कलेक्शन में भी मामूली सी ग्रोथ देखी गई। वो फिल्म ने अपने दूसरे दिन box office पर सिर्फ दो करोड़ एक लाख रुपए कमाए, लेकिन फिल्म के तीसरे दिन संडे होने की वजह से माना जा रहा था फिल्म का कलेक्शन बढ़ेगा और ऐसा ही हुआ, क्योंकि फिल्म ने अपने तीसरे दिन संडे को box office पर थोड़ी सी ग्रोथ पाते हुए दो करोड़ तेईस लाख रुपए का कलेक्शन किया। वहीं अगर फिल्म के पहले हफ्ते और अभी तक के टोटल कलेक्शन की बात करें तो राजकुमार राव की फिल्म हिट अपने पहले हफ्ते box office पर सिर्फ आठ करोड़ अट्ठावन लाख रुपए के आसपास कलेक्शन करने में कामयाब रही। इसी के साथ इस फिल्म को अभी तक box office पर रिलीज हुए आज ग्यारह दिन हो चुके हैं। और रिपोर्ट्स के मुताबिक राजकुमार राव की फिल्म हिट अपने ग्यारहवें दिन यानी आज box office पर सिर्फ ग्यारह लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे फिल्म का ग्यारह दिनों का total Indian box office collection नौ करोड़ चौवालीस लाख रुपए के आसपास रहेगा। और यह फिल्म अपने आधे बजट को भी रिकवर नहीं कर पाएगी, जिस वजह से यह फिल्म box office पर बॉलीवुड की दो हज़ार बाईस की सबसे बड़ी फ्लॉप फिल्मों में शामिल हो जाएगी। इसी के साथ माना जा रहा है राजकुमार राव का करियर अब काफी ज्यादा गिरते हुए नजर आ रहा है, क्योंकि इससे पहले राजकुमार राव की जितनी भी फिल्में box office पर रिलीज हुई वो काफी बुरी तरह पिटी। वहीं अब बात कर लेते हैं इस एपिसोड की आखिरी फिल्म शमशेरा के बारे में। आपको बता दें शमशेरा फिल्म में आपको संजय दत्त, ranbir kapoor और वाणी कपूर लीड रोल में दिखाई दिए थे। वहीं इस फिल्म को लेकर ranbir kapoor के फैंस काफी ज्यादा एक्साइटेड थे, क्योंकि संजू फिल्म के बाद ranbir kapoor थिएटर में लगभग चार साल बाद नजर आने वाले थे, जिस वजह से ranbir kapoor के फैंस का मानना था ranbir kapoor की फिल्म Shamshera Box office पर रिलीज होकर काफी बड़ी ब्लॉकबस्टर साबित होगी। वहीं काफी अच्छा बज़ होने की वजह से फिल्म को इंडियन box office पर काफी अच्छी स्क्रीन पर रिलीज किया गया। वो फिल्म को इंडियन box office पर तीन हजार चार सौ पचास से भी ज्यादा स्क्रीन मिली। वहीं फिल्म को वर्ल्ड वाइड box office पर भी लगभग चार हजार पाँच सौ पचास स्क्रीन पर रिलीज किया गया। लेकिन अगर फिल्म के रिव्यू और कलेक्शन की बात करें तो पब्लिक को तो यह फिल्म काफी ज्यादा पसंद आई और ranbir kapoor के फैंस के साथ साथ कई पब्लिक ने इस फिल्म को फोर स्टार रिव्यू दिया। लेकिन ट्रेंड एनालिस्ट तरण आदर्श ने इस फिल्म को one point five star review दिया, जिसका इफेक्ट फिल्म को काफी ज्यादा हुआ। और इतना ज्यादा नेगेटिव रिव्यू मिलने की वजह से फिल्म के लगभग दोपहर के शो के बाद ही पहले ही दिन कई स्क्रीन कम हो गई, जिस वजह से फिल्म के कलेक्शन में काफी ज्यादा इफेक्ट पड़ा। वो फिल्म ने अपने पहले दिन box office पर रिलीज होकर दस करोड़ पच्चीस लाख रुपए की ही ओपनिंग की।
लेकिन फिल्म के दूसरे, तीसरे और चौथे दिन के कलेक्शन में ठीक ठाक पकड़ देखने को मिली। और फिल्म ने अपने दूसरे दिन box office पर काफी अच्छी पकड़ बनाते हुए 10 करोड़ 50 लाख रुपए का आंकड़ा बनाए रखा। लेकिन अगर फिल्म के तीसरे दिन के संडे के कलेक्शन की बात करें तो संडे की छुट्टी होने की वजह से सभी का मानना था फिल्म का तीसरे दिन का कलेक्शन काफी ज्यादा बढ़ेगा और हो सकता था फिल्म के कलेक्शन में लगभग 30 से 40 परसेंट की ग्रोथ देखने को मिले। लेकिन आपको बता दें फिल्म के तीसरे दिन के संडे के कलेक्शन में भी उम्मीद के मुताबिक काफी कम ग्रोथ देखी गई। और फिल्म ने अपने तीसरे दिन संडे की छुट्टी होने के बावजूद सिर्फ 11 करोड़ रुपए की कमाई की, जो कि संडे के हिसाब से काफी कम है। इसी के साथ अगर फिल्म के चौथे दिन के मंडे के यानी आज के कलेक्शन की बात करें तो रिपोर्ट्स के मुताबिक शमशेरा फिल्म अपने चौथे दिन यानी आज मंडे का टेस्ट पास करने में कामयाब रही, क्योंकि रिपोर्ट्स के मुताबिक शमशेरा फिल्म अपने चौथे दिन यानी आज box office पर चार करोड़ तीस लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे ranbir kapoor की फिल्म शमशेरा का चार दिनों का total Indian box office collection छत्तीस करोड़ पांच लाख रुपए के आसपास रहेगा। लेकिन अब उम्मीद है यह film life time box office पर सिर्फ 50 से 60 करोड़ रुपए का भी आंकड़ा पार नहीं कर पाएगी। तो दोस्तों आज के कलेक्शन के मामले में तो ranbir kapoor की फिल्म शमशेरा का कलेक्शन रहेगा ज्यादा, लेकिन लाइफ टाइम कलेक्शन के मामले में वरुण धवन की फिल्म Jug Jugg Jeeyo मारेगी बाजी, जिस वजह से वरुण धवन बनेंगे box office के सबसे बड़े सुपरस्टार और Jug Jugg Jeeyo फिल्म बनेगी 2022 की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म। वहीं दूसरे नंबर पर रहेगी ranbir kapoor की फिल्म शमशेरा, तीसरे नंबर पर रहेगी विद्युत जामवाल की फिल्म खुदा हाफिज और चौथे नंबर पर रहेगी राजकुमार राव की फिल्म हिट। लेकिन अगर आपने इन चारों फिल्मों को देखा है तो आपको इन चारों फिल्मों में से कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा पसंद आई और आप इन चारों फिल्मों में से कौन सी फिल्म को कहोगे इंडिया की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर सबसे बड़ी फ्लॉप फिल्म? ranbir kapoor की फिल्म शमशेरा को, विद्युत जामवाल की फिल्म Khuda Haafiz 2 को, राजकुमार राव की फिल्म हिट को या फिर वरुण धवन की फिल्म Jug Jugg Jeeyo को? आपकी राय हमें नीचे कमेंट कर जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें और जाते जाते आपके और हमारे चैनल Collection Tag को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन प्रेस कर।